हेलो फ्रेंड्स वेलकम टु माई चैनल आयाम मादवी सिंग आज मैं आपको बता रही हूं कि हम पोए को किस तरीके से बनाते हैं यहां important पोई बनाना नहीं है मैं पोई की आपको बताती है कि हम पोई से इटली कैसे बनाते हैं मैं वह आपको बताऊंगी आज इसके निए चल ग्रीन चिली है, स्प्राउट्स है, कैरेट है और यह आप देखें वीट रूट है, यह मेरा इज विल्जर वो सेंदा नमक है, यह आप देखेंगे धनिया, इसमें बाद में हम डालेंगे धनिया को, यह आप देखेंगे हल्दी है, यह रैट चिली, यहाँ पर है कैपसिकम, बीन्स करी पत्ता मिश्रूम और यह आप देखिए धनिया मैंने बताया आपको और इसके साथ यह निबू है यह हम लोग बाद में डालेंगे अब चलिए हम स्टार्ट करते हैं बनाना है हमारा यह गरम हो चुका है आप अब गरम हो चुका मस्टर्ट सेट मैंने डाल दीए इसमें और मैंने इसमें डालिये यह ओनियन जींजर डाल गये मैंने इसमें मैं अभी इसके अंदर यह गरीन चाहिए नहीं डालेंगी क्योंकि धस होगी यह बाद में डालूंगी तो जो चीज थोड़ा सा होने में ट भूल जाएगी अगर आप चाहे तो इसके दर पालक भी डाल सकते हैं वो में इसमें डाले फिर बहुत ही ग्रीन ग्रीन सा हो जाएगा हमें थोड़ा इसको कलर्फुल रखना है यह देखिए मैंने बीन्स भी डाल दिया इसके अंदर अब यह मैं इसमें कैरेट डाल रही हूं स्प्राउट्स में डाल रही क्योंकि हमें स्प्राउट्स सोड़ सोड़े कच्चे रखने यह मैंने वीट्रूट डाल दिया मैंने इसके अंदर टिमाटर मश्रूम कि यह चीज़े वह हैं जो बहुत ज्यादा हमें ज्यादा गलानी नहीं है थोड़ा हमें इसका कच्चा कच्चा सा टेस्ट रखना है लेकि कलर अभी आ गया इसमें यह मैं डाल दिया इसमें भी मैंने कप्सिकम डाल दिया अब मैं इसमें ग्रीन चीली डाल रही हूं अगर आप नहीं पसंद करते हैं तो मट डालिएगा अब मैंने स्प्राउट डाल दिये इसमें और अब मैं इसमें ये नमक डाला जैसे कि मेरा सेंदा नमक है मुझे इसको थोड़ा सा हाथ से तोड़ना पड़ेगा देखें कितना अच्छा कलर आ रहा है सब नाच्छल कलर है कोई आर्टिफिशन कलर नहीं है इसमें अब ये मैं इसके अंदर आप देख रहे हैं मैंने डाल दिया पुआ अब मैं इसके अंदर ये हल्दी भी डाल दे और मैंने चिली भी डाल दिया हाँ है कि यह देखें हमारा इसमें यह बचुक है तो पहले ही यह देखें मैंने इसको लिख में कर चुके पहले इसको मैंने गरम हो चुका मेरा भी जैस में ओई लगा दिया ताकि हमारी जो पुगा है उसको एक बेस मिल जाए अच्छे से उसके बाद हम क्योंकि वैसी भी इनने स्पेस कम होता है तो हमारा कोई डेड़ चमबच के करीब गिरेगा इससे ज्यादा नहीं गिरेगा एक चमबच हम ओल्रेड़ डाल की देखिए हमारी ट्रेत यार हो चुकिया अब हम इसको उठाके हमारे कुपकर गरम हो चुका इसमें ड़न देंगे और कवर करके पास से साथ नट रखेंगे इस पॉप ग्रीम चेटनी के साथ देंगे है जैसे कि आप देख रहे है हमारी यह पॉप इडली त्यार हो चुकिया रही के बीच में कट करेंगे तो यह बीच में से मारा दिखाई देरा सार यह बना हुआ है यह देखिए, सब दिखना है इसमसे, यह देखिए, इसको चट्ने के साथ और मियोनी के साथ खाईएगे, बहुत अच्छा लगेगा, तुम्हा डिफ्रेंट टेस्ट आएगा, अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसन आएगे, तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और देखिए, फिर नेक्स वीडियो दो भी लेंगे, तिल देम अपना धहां दखिए, अपने से प्यार कीजिएगा, बाबाई